ओम शांति। भगवान जिनकी चिंता करता हो, वो भला अपनी चिंता क्यों करें? सोच कर देखो, हम सभी ने किसका हाथ पकड़ा है? उसका जो सर्वशक्तिवान है, जो सभी की चिंताएँ हरने वाला है, जो हमें बहुत प्यार करता है, जो हमारे चेहरे को, हमारे जीवन को सदा खुशनुमा, प्रेम से भरा हुआ, निश्चिंत, बेफिक्र बादशाह समान देखना चाहता है। उनकी ओर से हमें पूरी मदद मिलती है। हम केवल अपना नाता उनसे जोड़े रखें। हमें निश्चिंत जीवन जीना है, हमें बेफिक्र बादशाह बनना है। यदि हम ज्ञान का चिंतन करते रहेंगे तो इस चिंतन से अनेक चिंताएँ समाप्त हो जाएँगी, क्योंकि कईयों को चिंता करने की आदत पड़ जाती है। बात बहुत छोटी होती है, लेकिन चिंता कर कर के वो उसे अपनी समस्या बना लेते हैं, बहुत टेंशन में रहने लगते हैं, नींद भी गंवा देते हैं और ऐसे में उनके कदम भारी हो जाते हैं। इसलिए ज्ञान का चिंतन करें और अपने लिए कुछ ऐसी पॉइंट्स लिख कर रखें, कम से कम पाँच, जिनको याद आते ही हमारी चिंताएँ समाप्त हो जाएँ। नहीं तो चिंता की चिताओं पर जलता हुआ मनुष्य आज बहुत ही दयनीय स्थिति में पहुँचता जा रहा है। कम से कम 90 परसेंट लोग तो जीवन चिंताओं में व्यतीत करते हैं, लेकिन हम सब गॉडली स्टूडेंट हैं। हमारे पास ज्ञान का भंडार है। हम उसमें से पाँच पॉइंट ले लें और उन पे चिंतन भी किया करें, उनको अप्लाई किया करें, उनका प्रैक्टिकल में यूज़ किया करें, तो चिंताएँ खत्म होती जाएँगी। जैसे बाबा ने कहा, मेरे को तेरे में बदल दो, फिकर बाप को देकर फकुड़ ले लो और बेफिक्र बादशाह बन जाओ। अभी कोई चिंता की बात आ गई, अब मेरी चिंता है, बच्चों की चिंता है, बीमारी की चिंता है, शादी ब्याह की चिंता है, हम ये चिंता बाबा को अर्पित कर दें, तुझको अर्पित, और थोड़ा निश्चिंत रहना सीखें कि बाबा करेगा, समय लग सकता है। कई बार मनुष्य सोचता है अभी हमने बाबा को अर्पित किया और अभी हमारी चिंताएँ लोप हो जाएँ, ऐसा कभी नहीं होगा।
बाबा तुरंत हर भी लेगा, लेकिन यदि हमें ही सोचने की आदत पड़ी होगी तो हमें लगेगा बाबा ने हमारे लिए कुछ नहीं किया। फकुड़ ले लें, कौन मुझे साथ दे रहा है, किसका मैंने हाथ पकड़ा है, कौन मेरा जिम्मेदार है, किसने मुझे कहा है कि अपने सब बोझ मुझे दे दो, सारे संसार का बोझ उठाने वाला क्या अपने बच्चों का बोझ नहीं उठाएगा? ये स्मृतियां हमें निश्चिंत करेंगी। हम बेफिक्र बादशाह बनना चाहते हैं तो स्वयं के बादशाह बन जाएं, अपने संकल्पों के बादशाह बन जाएं। और जो ज़्यादा सोचने की आदत होती है उस पर जरा ध्यान दें, ये एक संस्कार हो जाता है कईयों का। कई लोग बात करते हैं बहुत बड़ी समस्या है, हम बहुत परेशान हैं, लेकिन जब उनकी समस्या सुनी जाती है तो पता चलता है समस्याएं बड़ी नहीं हैं, वो छोटे हो गए हैं। इसके लिए अपनी शक्तियों को बहुत बढ़ाएंगे, जैसे ज्ञान में वृद्धि करेंगे वैसे ही मास्टर सर्वशक्तिवान का अभ्यास करते हुए सर्वशक्तिवान से शक्तियां भी लेते रहेंगे, तो हमारी इनर पावर बढ़ती चलेगी। तो एक तरफ ज्ञान का बल हमारे साथ होगा, दूसरी तरफ ये योग का बल होगा, तो धीरे धीरे हमारी स्थिति बहुत ही श्रेष्ठ होती जाएगी। हम एक महान स्थिति को प्राप्त करते चलेंगे। और अपने पे ध्यान भी देना है कि कहीं ज़्यादा सोचने की आदत हमें परेशान तो नहीं कर रही है। तो हर बात को चिंता न बना लें, ईश्वरीय चिंतन में रहें, रोज सवेरे उठें, मुरली सुने, तो जीवन निश्चिंत हो जाएगा। हम बेफिक्र बादशाह बन जाएंगे। संसार चिंताओं की चिताओं में जलेगा और हम उन्हें मुक्त करने वाले हो जाएंगे। ओम शांति।